अंडरवर्ल्ड का नाम जब भी आता है तो उत्तर प्रदेश का जिक्र जरूर किया जाता है। आज की कहानी भी एक ऐसे शख्स की है जो 40 साल पहले उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल से निकलकर मुंबई पहुंचा और अंडरवर्ल्ड में अपनी दहशत कायम की। ये डॉन आज भी जेल में बंद है और अपने गुनाहों की सजा काट रहा है। ये वही शख्स है जिसने संजय दत्त को, जो बॉलीवुड सुपरस्टार हैं, एके-47 सप्लाई की थी मुंबई के 93 के धमाकों के दौरान। हालांकि संजय दत्त पर इसका केस चला, काफी लंबे समय तक सजा भी काटी, यहां तक कि इस शख्स ने टी सीरीज के मालिक की भी हत्या कराई थी। नमस्कार Crime Patrol फैमिली, मैं आकाश देशवाल एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। आज वीडियो में जिस, जिसका जिक्र हम करने वाले हैं उसका नाम abusalem है। abusalem के बारे में बात करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हम आपको बता दें कि हम जितनी भी तमाम क्राइम से रिलेटेड वीडियो हम आपको बना रहे हैं, ये हमारा किसी भी तरह का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है कि हम क्राइम को बढ़ावा दे रहे हैं, ये बस हम आपकी जानकारी के लिए साझा करते हैं। abusalem का आज भी लोगों में डर है, जबकि वो जेल में बंद है। abusalem उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ के एक छोटे से गांव सरायवीर का रहने वाला है। उसका पूरा नाम है abusalem अब्दुल कलाम अंसारी। उसके चार भाई थे, उसके पिता एक वकील थे। उसका परिवार बेहद ही सुलझा हुआ था। उसके पिता एक दिन बाइक से कहीं जा रहे थे तो बस से उनका एक्सीडेंट हो जाता है और सलीम के पिता की मौके पर ही मौत हो जाती है। अब पिता की मौत के दौरान abusalem बहुत छोटा था। माँ ने ही अपने बच्चों का पालन पोषण किया। abusalem अपनी गरीबी से बहुत परेशान था और वो गरीबी की सीमा को तोड़कर बाहर आना चाहता था। इसके लिए वो मात्र 15 साल की उम्र में दिल्ली का रुख करता है ताकि कुछ बन सके। शुरुआत में कुछ हाथ, अ, कुछ काम हाथ नहीं लगा तो वो मोटर बाइक रिपेयर की दुकान पर काम करने लग जाता है। उसने वहां कुछ साल बिता दिए, लेकिन कहीं ना कहीं वो इस काम से तंग आ चुका था, क्योंकि उसका सपना था कुछ बड़ा करने का, ज़्यादा पैसे कमाने का। अब इसी बीच उसे सूझा कि अगर ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो बड़े शहर जाना होगा, इतना, इतने बड़े शहर कि दिल्ली भी छोटा लगे। इसी बीच वो दिल्ली से मुंबई का रुख करता है। कहते हैं उसने अंधेरी में शॉपिंग सेंटर के पास एक छोटी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान खोली थी। धीरे धीरे सलीम की जान पहचान उन लोगों से होने लगी जिनके ताल्लुकात अंडरवर्ल्ड के भाइयों से थे। abusalem एक दिन अजीज टेंगू नाम के व्यक्ति से मिलता है। टेंगू की अनीश इब्राहिम, जो कि दाऊद का भाई है, उससे अच्छी जान पहचान थी। टेंगू से मिलने के बाद abusalem ने भी लोगों के साथ मारपीट करनी शुरू कर दी थी और इसी मारपीट की बदौलत लोग उसको सलाम ठोकने लग गए थे।
टेंगू पहले से ही smuggling के धंधे से जुड़ा हुआ था और टेंगू से मिलने के बाद अब abusalem भी smuggling के धंधों से जुड़ चुका था। वो समय भी आ गया जब सलेम अनीस इब्राहिम के टच में आ गया। 1990 के समय अभी तक abusalem ने किसी बड़ी वारदात को अंजाम नहीं दिया था और उन्नीस सौ इक्यानवे में मुंबई के पहले एटीएस के चीफ आफ्ताब अहमद खान और उनकी टीम एक ऑपरेशन से लौट कर आ रही थी तो उन्होंने देखा कि अंधेरी में सलेम वहां अपना लोगों पर जोर आजमा रहा है, मतलब लोगों के साथ मारपीट कर रहा है। कहते हैं ये नज़ारा देखकर आफ्ताब अहमद खान ने सलेम, सलेम को बहुत मारा था, यहाँ तक कि उसको पुलिस वैन से बांध दिया गया था। सलेम को फिर बाद में उन्होंने टी एन नगर पुलिस स्टेशन में भिजवा दिया। जब abusalem बाहर आया तो वह लगातार टेंगू के टच में रहा। इसी बीच उसे एक लड़की से प्यार हो जाता है जिसका नाम था समीर जुबानी। वो लड़की भवन कॉलेज में पढ़ा करती थी। दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है, लेकिन समीर के घर वालों abusalem से अपनी बेटी की शादी करने को बिल्कुल तैयार नहीं थे, जिसके बाद दोनों ने भागकर शादी कर ली। उस समय समीर की उम्र सत्रह साल की थी, जिस वजह से सलेम पर किडनैपिंग का मामला दर्ज हुआ। इससे पहले सलेम पर कार्रवाई होती, समीर ने खुदकुशी करने की धमकी दे डाली, जिसके बाद लड़की के परिवार ने लड़की को सलेम से शादी करने की इजाजत दे दी। अब इसी बीच दौर आता है बानवे तिरानवे का, मुंबई blast और संजय दत्त के घर एके-47 राइफल का मिलना। लेकिन ये कहानी बड़ी दिलचस्प है। सलेम उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में अजीज टेंगू से गोल्ड और सिल्वर खरीदने लगा और कांदीवाली मलाड के दो व्यापारियों और अंधेरी की एक दुकान में बेचने लगा। दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के आखिरी हफ्ते में अजीज ने सलेम को सिल्वर लाने का लालच देकर भरूच चलने का ऑफर दिया। मेहंदी हसन और कुछ दूसरों को भी अजीज ने अपने साथ रख लिया। अजीज सभी को पहले बताई गई जगह से करीब 50 किलोमीटर दूर ले गया। वहां अजीज को एक मारुति वैन दी गई। सलेम ने देखा कि गाड़ी में पीछे साइड नीचे एक लकड़ी का बॉक्स रखा था। अब यहां सलेम मानकर चल रहा था कि इस बॉक्स में सिल्वर रखा होगा, इसलिए उसने अजीज से कोई सवाल नहीं किया। आपको यह भी बता दें कि ये न्यूज़ के बहुत से आर्टिकलों में आपको ये सब पढ़ने को मिल जाएगा। ऐसा माना जाता है कि ये सभी बातें abusalem ने पुलिस को बताई थी। अब सलेम के अनुसार हम लोग मारुति वैन लेकर अंधेरी में अपनी दुकान के पास आ गए। वहां कोई babachauhan आया और इस मारुति वैन में उसे बैठाकर बांद्रा में हनीफ और समीर के पास ले गया। वहां से हनीफ इसी मारुति वैन में सभी को बैठाकर बांद्रा में संजय दत्त के बंगले ले गया। हनीफ और babachauhan ने पेचकस से मारुति वैन में रखा बॉक्स खोला। सलेम के अनुसार उस बॉक्स में 6 से 8 एके-47 राइफल दी गई थी। इन एके-47 के बारे में उसने babachauhan से पूछा। जवाब में चौहान ने कहा कि तुम इसकी चिंता ना करो।
इन राइफल्स में थे तीन संजय दत्त ने अपने पास रख ली, बाकी राइफलें हनीफ, समीर और babachauhan ने अपने पास रखी। जांच एजेंसियों का कहना है कि इसके बाद अजीज ने सलीम को मारुति वैन वापस करने को कहा, जो उसने कर दी। अब सलीम ने इसके बाद अजीज से उस सिल्वर के बारे में पूछा जिसे दिलाने के बहाने वो उसे भरूच ले गया था, तो उसने दो से तीन दिन में इसे देने का भरोसा दिया। अब उसी बीच अजीज ने सलीम से कहा कि वह अगले दिन संजय दत्त के पास जाए और उससे दो एके-47 ले और इन्हें जुबेनिसा नामक महिला को डिलीवर कर दे। उसके बाद abusalem अगले दिन हनीफ के पास गया और फिर उसके साथ संजय दत्त के बंगले पर गया। संजय दत्त ने एक बैग सलेम और एक बैग हनीफ को दिया, जिसमें दो एके-47 थी। ये बैग बाद में जुबेनिसा को बांद्रा के में माउंट मैरी स्थित उसके बंगले में दे दिया गया। अगले दिन अजीज ने abusalem से कहा कि वह जुबेनिसा के घर फिर जाए और उससे वो बैग वापस ले। अब सलेम पर आरोप है कि उसने इस बैग को अपने दोस्त मंसूर अहमद की ब्लू मारुति एक हज़ार गाड़ी में कुरला में कल्पना टॉकीज के पास तीन दिन तक रखा था। समय, सलेम ने जांच एजेंसियों को जो स्टेटमेंट दिया था उसमें कहा था कि वो इन हथियारों को अपने पास ज़्यादा दिन रही रखना नहीं चाहता था, इसलिए उसने इस बैग को जोगेश्वरी में किसी अयूब पटेल को दे दिया। अब सलेम के मुताबिक उसे अच्छी तरह से याद है कि इन हथियारों की डिलीवरी के तीन महीने बाद मुंबई में बम धमाके हुए थे। उसे यह भी याद था कि बम धमाकों में कुछ दिनों बाद संजय दत्त, babachauhan, जुबैनिसा, अयूब पटेल, मंसूर अहमद, हनीफ और समीर को पुलिस ने पकड़ लिया था। abusalem ने जांच एजेंसियों को बताया था कि बम blast के बाद अजीज ने उसे कॉल किया और कहा कि वो अपनी दुकान से फौरन भाग जाए और माहिम में उसे मिले। अब माहिम में मुलाकात के बाद अजीज ने उससे कहा कि अगर वो गिरफ्तार हुआ तो उसको यानी अजीज का नाम भी आएगा, इसलिए उसने सलीम को यूपी में अपने गांव भाग जाने की सलाह दी। अब सलीम यूपी तो गया, लेकिन वो आजमगढ़ नहीं गया, बल्कि उसने लखनऊ के गोमती नगर इलाके में किराए का घर लिया। वहां वो अपनी पहली पत्नी समीरा के साथ करीब छह महीने तक रहा। इस दौरान उसे लगातार अजीज के संपर्क करता रहा। अजीज उस दौरान मुंबई से दुबई शिफ्ट हो गया था। अजीज ने सलीम को दुबई आने की सलाह दी। उसी ने सलीम और समीरा के 93 के, के आखिरी दिनों में फर्जी नाम से पासपोर्ट बनवाए। सलीम पत्नी के साथ दिल्ली के रास्ते दुबई भाग गया। दुबई एयरपोर्ट पर अजीज ने ही सलीम को रिसीव किया और पर दुबई एरिया में अपने घर ले गया, जो वहां के किंग वीडियो शोरूम के ठीक ऊपर था। सलीम ने इसके बाद कैसे मुंबई के बिल्डरों से उगाही करनी शुरू की, कैसे बॉलीवुड में दखल अंदाजी की और उसके बाद कैसे उसकी गिरफ्तारी हुई और क्यों हमने समीर को इसकी पहली पत्नी बताया, ये सब आपको बताएंगे इसके दूसरे पार्ट में। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अब हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।